Hello student, I am leelam chandrakar from department of zoology. आज का हमारा टॉपिक है parental care in fishes. तो parental care का मतलब होता है पेरेंट के द्वारा अपने बच्चों की देखभाल करना। जैसे कि बहुत सारे एनिमल्स में देखने को मिलते हैं कि जो माता-पिता है वो अपने बच्चों की देखभाल करती है, ठीक है। तो fishes में भी हमें parental care देखने को मिलता है, लेकिन बहुत सारी fishes ऐसे भी होती हैं जो कि अपने बच्चों या फिर जो एग है, जो अंडे होते हैं, उनकी देखभाल नहीं करती, ठीक है। लेकिन fishes की कुछ स्पीसीज ऐसे भी हैं जिनमें हमें parental care देखने को मिलता है, ठीक है। तो fishes में या तो मेल पेरेंट या फिर फीमेल पेरेंट या फिर दोनों ही मिलकर के अपने बच्चों की देखभाल करती हैं, ठीक है। तो एग या फिर बच्चों को जब तक कि उनमें अपना स्वतंत्र जीवन यापन करने की क्षमता विकसित नहीं हो जाती, तब तक पेरेंट के द्वारा उनकी केयर करना ही parental care कहलाता है, ठीक है। तो fishes इसके लिए बहुत सारे वेरियस डिवाइसेस एक्वायर करते हैं, ठीक है। जैसे कि ये नेस्ट फॉर्म करेंगे या फिर अपनी ब्रूड पाउचेस में अपने यंग वंस को रखेंगे, ठीक है। तो ये ऐसी बहुत सारी मेथड को अपनाते हैं। तो इसमें से फर्स्ट मेथड है फॉर्मेशन ऑफ नेस्ट, ने घोंसला बनाना, ठीक है। तो fishes जो है वो नेस्ट का फॉर्मेशन करते हैं। जिस तरीके से बर्ड एग ले करने के लिए घोंसला बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही मछलियों में भी होता है। मछलियाँ भी अपने एग को रखने के लिए नेस्ट का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। Fishes में जो मेल पेरेंट होता है वो नेस्ट प्रिपेयर करता है ताकि उसमें फीमेल जो है वो आकर के एग ले कर सके, अंडा दे सके, ठीक है। अब एग ले करने के बाद फीमेल वहाँ से चली जाती है, फिर एग का देखभाल करता है मेल, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, इसमें से फर्स्ट एग्जाम्पल है एमिया, ठीक है। तो एमिया काला जो है वो एक फ़िश है। एमिया में जितनी भी fishes स्पीसीज आती हैं उन सभी में क्या होता है, जो मेल पेरेंट होता है वो नेस्ट का फॉर्मेशन करता है और इनका जो नेस्ट है वो बिल्कुल सर्कुलर होता है, ठीक है। और ये इन नेस्ट को एक्वेटिक प्लांट से फॉर्म करते हैं। एक्वेटिक प्लांट्स मतलब कि नदी हो, तालाब हो या फिर समुद्र हो, उसमें जो जलीय प्लांट होंगे उससे ये नेस्ट का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो मेल होता है वो एग की देखभाल करता है, ठीक है। और जब एग हैच हो जाएँगे उसके बाद जो यंग वंस होंगे उनको, उनका भी वो देखभाल करेंगे जब तक कि वो मैच्योर ना हो जाए, खुद की देखभाल करने योग्य ना हो ज-, हो जाए, ठीक है। तब तक मेल पेरेंट के द्वारा उनकी देखभाल की जाती है, ठीक है। उसके बाद सेकेंड एग्जाम्पल है स्टिकल बैग।
या फिर इसी को थ्री स्पाइन स्टिकल बैक भी बोला जाता है, ठीक है, या फिर गैस्ट्रोरास्टियस एक्यूलिएटस भी बोला जाता है। इसमें क्या होता है, जो मेल fishes होती हैं वो एक्वेटिक वीड्स को कलेक्ट करते हैं। एक्वेटिक वीड मतलब जो डेड प्लांट होते हैं, वाटर में जो डेड प्लांट होंगे जो उन्हें पानी की सतह पर मिलेंगे, वो इन एक्वेटिक वेड को, वीड्स को कलेक्ट करते हैं, ठीक है। और जब बहुत सारे एक्वेटिक वीड कलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद ये जो मेल fishes होते हैं वे अपने किडनी से एक चिपचिपे पदार्थ को सिक्रेट करते हैं और इन पदार्थ से इन वीड्स को आपस में चिपका देते हैं और नेस्ट का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। ये सब फॉर्मेशन करेगा मेल, ठीक है। और जब नेस्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा, जब ये नेस्ट फॉर्मेशन कर लेगा, तब इनमें ये एक सुरंग बना देता है, ठीक है। उसके बाद इन घोंसले की सुरंग में जाकर के जो फीमेल होगी वो एग ले करेगी, अंडे देगी, ठीक है। और वो एग ले करने के बाद वहाँ से चली जाती है। उसके बाद उस एग की देखभाल करता है मेल, उसकी डेवलपमेंट होने तक, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे ये एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, ठीक है। ये स्टिकल बैग का एग्जाम्पल है, इसे हम थ्री स्पाइन स्टिकल बैग भी बोला जाता है, ठीक है। ये एक मेल फिश है। ये जो मेल फिश है वो जो एक्वेटिक वीड्स होंगे उसे एक सर्कुलर नेस्ट का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये एक छोटा सा सुरंग बनाएँगे, एक होल बनाते हैं, जिसके द्वारा इसमें जाकर के जो फीमेल होगी वो एग ले करेंगे, ठीक है। उसके बाद थर्ड एग्जाम्पल है प्रोटोप्टेरस, या फिर इसी को लंग fishes भी बोला जाता है। तो जो लंग fishes होती हैं वो दलदल में एक लंबा ओवल शेप्ड का गड्ढा खोदता है, ठीक है। फिर यहाँ पे यहाँ पे भी मेल नेस्ट प्रिपेयर करेगा और फीमेल उस गड्ढे में जा कर के लगभग पाँच हज़ार तक एग ले करती है, ठीक है। उसके बाद मेल fishes उस एग की देखभाल करते हैं जब तक कि वो मैच्योर नहीं हो जाते, ठीक है। उसके बाद इसका सेकेंड मेथड है माउथ कैविटी एज शेल्टर, यानी कि अपने माउथ में बहुत सारे fishes क्या करते हैं, जो एग मतलब कि जो अंडे होंगे या फिर यंग वंस होंगे उनको स्टोर करती हैं डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। तो बहुत सारे fishes में एग का जो डेवलपमेंट है वो माउथ कैविटी में होता है। इसका एग्जाम्पल है एरियस, जिसे हम कैट फिश भी बोलते हैं, ठीक है। तो एरियस में मेल जो है वो अपने माउथ कैविटी में एग को भी रखता है और साथ ही जब एक से यंग वंस निकल आते हैं तो वो उन्हें भी अपने माउथ कैविटी में रखता है, ठीक है, जब तक कि उसका डेवलपमेंट नहीं हो जाता। इसके साथ ही जो किकलिडस है, इसमें जो फीमेल होती है वो अपने माउथ कैविटी में एग को रखती है, ठीक है। तो जब बच्चों को खतरा होता है तो ये यंग वन जो है वो अपने पेरेंट के माउथ कैविटी में चले जाते हैं, ठीक है।
जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो, ये एक तिलापिया फ़िश है। जो तिलापिया फ़िश होती है, उनमें भी इस प्रकार से parental care देखने को मिलती है। जो यंग वंस होते हैं, वो इन fishes की जो माउथ कैविटी है, उसमें जाकर के स्टोर हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद है कॉइलिंग अराउंड एग्स, तो ये फॉलिस fishes में देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, जो मेल है वो बहुत सारे एग को लेकर के एक बॉल जैसा फॉर्मेशन कर देंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो, ये है, ये छोटा छोटा जो गोल गोल दिख रहा है, ये है एग, ठीक है। ये सारे एग को इकट्ठा करता है और उसमें एक बॉल की तरह स्ट्रक्चर बना देगा, ठीक है। और उन बॉल के ऊपर ये कॉइल होकर के मतलब कि कुंडलित हो जाते हैं, तो ये इस प्रकार से इसमें कुंडलित हो जाएगा और ये मेल, मेल fishes होता है, ठीक है। और ये उस, इस तरीके से उसको प्रोटेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद है formation of integumentary cup. Integument का मतलब होता है स्किन, ठीक है। मतलब स्किन में एक कप लाइक स्ट्रक्चर बनती है और ये फीमेल fishes की स्किन में बनती है। तो जो फीमेल फ़िश होगी उनकी स्किन में एक कप की तरह, एक प्याले की तरह स्ट्रक्चर बनेगी, ठीक है। उसके बाद फीमेल जो है वो जो फर्टिलाइज्ड एग होती हैं उसको एक के बाद एक इन प्यालों में रखती हैं, ठीक है। इस प्याले के एक एक स्टॉल के द्वारा जुड़े होते हैं और इसका एग्जाम्पल है प्लेटिस्टेकस, एस्पेडिडो और है सेल्यूलाइट्स, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे ये एक प्लेटिस्टेकस फ़िश है। जो प्लेटिस्टेकस फ़िश की जो फीमेल होती हैं उनकी स्किन में एक प्याले की तरह स्ट्रक्चर बनती है, ठीक है। एक कप लाइक स्ट्रक्चर बनेगी जिसमें ये अपने एग को रखती है, ठीक है। उसके बाद है डेवलपमेंट ऑफ ब्रूड पाउचेस। इसका एग्जाम्पल है हिप्पोकैम्पस, इसे हम सी हॉर्स भी बोलते हैं। हिप्पोकैम्पस है। सेकेंड एग्जाम्पल है पाइप फिश और है सिग्नेथस, ठीक है। इन fishes में जो मेल होता है उसकी, उसकी बॉडी में ब्रूड पाउचेस पाई जाती हैं, ठीक है। तो इन fishes में ब्रूड पाउचेस जो है वो फीमेल में नहीं होता, ये सिर्फ मेल में पाया जाता है, ठीक है। एग के फर्टिलाइजेशन होने के बाद मेल जो है वो इन फर्टिलाइज्ड एग को अपने ब्रूड पाउचेस में रखती है, ठीक है। और ये तब तक रखते हैं जब तक कि एग जो है वो हैच ना हो जाए। तो यहाँ पे ये, ये है सी हॉर्स जिसको हम हिप्पोकैम्पस भी बोलते हैं, ठीक है। और ये है पाइप fishes. तो इसमें जो मेल होता है उसमें एक ब्रूड पाउच होता है, एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम बोलते हैं ब्रूड पाउच, ठीक है। तो इन ब्रूड पाउचेस में जो मेल fishes होता है वो अपने फर्टिलाइज्ड एग को रखता है जब तक कि वो हैच ना हो जाए, ठीक है।
उसके बाद है मरमेड पर्सेस। तो जो मरमेड पर्सेस है ये शार्क में ज़्यादातर देखने को मिलता है। ओविपेरस शार्क मतलब कि एग ले करने वाली जो शार्क होती हैं और फीमेल साइलियम fishes, ये अपने फर्टिलाइज्ड एग को एक कैप्सूल में रखती हैं जिसे मरमेड पर्सेस कहा जाता है, ठीक है। ये एक एक बैग की तरह स्ट्रक्चर होती है जिसमें ये अपने एग को रखती है। अब इन fishes में जो मरमेड पर्सेस होते हैं ये एक्वेटिक प्लांट्स को पकड़ लेते हैं, मतलब कि उससे जाकर के ये जुड़ जाएँगे, ठीक है। अब जब एग हैच होगा तो ये यंग वंस जो है वो कैप्सूल को तोड़ करके बाहर निकल जाते हैं, ठीक है।